नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे हिंदी से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसका नाम है दास भाव की भक्ति किसे कहते हैं या फिर दास्य भाव की भक्ति किसे कहते हैं। इससे संबंधित प्रश्न UGC NET की परीक्षाओं में पूछा जाता है और hindi MA में भी पूछा जाता है। और दोस्तों, मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में भी इसका संबंध है। तो ये वीडियो आपको ध्यान से देखना चाहिए। या फिर आपके पेपर में आ सकता है प्रश्न, तुलसीदास व कबीरदास की दास भक्ति को परिभाषित करिए या फिर समझाइए। तो देखते हैं हम, दास भाव की भक्ति का अर्थ है ईश्वर के प्रति दास भाव रखकर उसके प्रति भक्ति करना। दोस्तों, इस भक्ति में जो कवि होता है वो ईश्वर को अपना स्वामी मान लेता है और स्वयं को उनके चरणों का दास मान बैठता है। उसी भक्ति को कहते हैं हम दास भाव की भक्ति। अपने आराध्य को अपना स्वामी मानकर उसके प्रति पूर्ण रूप से समर्पित होना, यानी पूर्ण समर्पित हो जाना ही दास भाव की भक्ति कहलाता है। ठीक है ना। राम भक्त कवि तुलसीदास और कबीरदास अपने आराध्य राम व निर्गुण राम को अपना स्वामी व खुद को उनका दास मानते हुए उनके प्रति भाव प्रकट करते थे। यानी कि दोस्तों, जो कबीरदास हैं उनके राम, उनके भगवान हैं निर्गुण राम, और तुलसीदास के राम हैं श्री राम। ठीक है ना, जिनका जन्म अवध में हुआ है। और कबीरदास जी के ईश्वर का नाम क्या है? निर्गुण राम। तो इन दोनों ने ही अपने अपने आराध्यों को अपना स्वामी माना है और स्वयं को उनके चरणों का दास माना है। तो इनके काव्य में हमें दास भक्ति देखने को मिलती है। इनके अलावा और भी कई सारे कवि हैं जिनके काव्य में हमें दास भाव की भक्ति देखने को मिलती है। तुलसी व कबीर ने अपने समस्त काव्य में किसी न किसी रूप में दास भाव की भक्ति को अभिव्यक्त किया है दोस्तों। ठीक है ना, यानी तुलसीदास व कबीरदास ने अपने समस्त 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 काव्य में किसी न किसी रूप में दास भाव की भक्ति को अभिव्यक्त किया है। तुलसीदास जी ने दास भाव को बढ़ावा देते हुए कहा है, राम सो बड़ो कौन और मोसो छोटो कौन। ये कौन कहते हैं? तुलसीदास जी। राम से बड़ा कौन है और मुझसे छोटा कौन है। कबीरदास जी क्या कहते हैं? सुखिया सब संसार है खाए और सोए, सुखिया सब संसार है खाए और सोए, दुखिया दास कबीर है जागे और रोए। यानी कि यहाँ पर भी उन्होंने क्या बताया? स्वयं को दास बताया है। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। धन्यवाद।